सभी साथियों को गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, वंदे मातरम, जय सिया राम। तो साथियों, मैं लेकर आया हूं आपके लिए psychology test series नंबर बारह। इससे पहले मैं आपको ग्यारह टेस्ट सीरीजें करवा चुका हूं। ये टेस्ट सीरीज आपको रोज़ाना इसी चैनल पर सुबह दस बजे अवेलेबल हो जाती है, केवल संडे को छोड़कर। तो साथियों, आज जो हमारा टाइटल है, हमने लिखा है कि खुद को जांचें। खुद को जांचें आप कि यहाँ पे जो ये टेस्ट सीरीज है ना, इसमें मैं आपको मनोविज्ञान की प्रत्येक यूनिट से छः यूनिट हैं, प्रत्येक यूनिट से दो दो नए नए प्रश्न लेकर आता हूँ आपके सामने। ऐसे प्रश्न आपने कभी नहीं देखे होंगे। कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जो परीक्षा में आए हुए होते हैं, वो आपने देखे होंगे, लेकिन आपको बिल्कुल यूनिक प्रश्न भी इसमें मिलेंगे। तो साथियों, आप खुद को जांचो, आपकी कितनी तैयारी है। खुद को जांचने का समय आ गया है अब। आप खुद को जांचें आपकी तैयारी कितनी है, और मुझे कमेंट करके अवश्य बताइए कि मेरे इतने आंसर सही हुए हैं। और इसी की आप चाहो तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, मैं स्क्रीनशॉट का भी आपको एक दो सेकंड देता हूँ, और या फिर आप हमारे टेलीग्राम ऐप को ज्वाइन कर लेना, वहाँ से इसकी पीडीएफ मिल जाएगी आपको। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला प्रश्न क्या है, ये संपूर्ण पाठ्यक्रम पर आधारित होती हैं और इससे पहले मैं ग्यारह सोल्व करवा चुका हूँ आपको। तो चलिए आज का पहला प्रश्न क्या है साथियों, इस पर ध्यान देना, खुद को जांचना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन नहीं कर रहे हो तो ये मान के चलो कि आपकी सफलता असफलता में बदल सकती हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का जो पहला प्रश्न है, आज का पहला प्रश्न आपके सामने पेश है, आप इसका उत्तर दीजिए मुझे जल्दी से। देखो प्रश्न क्या कहना चाहता है आपसे, प्रश्न ये कहना चाहता है कि प्रश्न क्या कहना चाहता है, पढ़, पढ़ना इसको ध्यान से देखो। विकास कभी न समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, ये विचार किससे संबंधित है? मतलब विकास जो है कभी समाप्त न होने वाली प्रक्रिया है, ये विचार जो है ये विचार किससे संबंधित है? चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इन चारों ऑप्शन में से किससे संबंधित है? ऐसे प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न होते हैं साथियों, ये प्रश्न इनका उत्तर देना ही बहुत बड़ी बात है। तो जल्दी से मुझे कमेंट करके बताइए क्या होगा इसका आंसर, क्या हो जाएगा, जल्दी से कमेंट करके बताइए मुझे। तो इसका करेक्ट आंसर जो जाता है ना साथियों, विकास कभी समाप्त न होने वाली प्रक्रिया है ना, इसका करेक्ट आंसर जाता है ऑप्शन नंबर तीन को। ऑप्शन नंबर तीन क्यों? देखो जो कभी समाप्त नहीं हो रहा है वो क्या हो रहा है, निरंतर चल रहा है, इसीलिए तो समाप्त नहीं हो रहा, मतलब निरंतर बढ़ता जा रहा है इसीलिए तो वो समाप्त नहीं हो रहा। वरना तो अगर आ, कोई भी चीज़ है अगर वो बढ़ेगी नहीं तो निश्चित तौर पर घट जाएगी और एक दिन समाप्त हो जाएगी। तो विकास कभी न समाप्त होने वाली प्रक्रिया है ना, ये विचार जो है ये किससे संबंधित है, निरंतरता के सिद्धांत से संबंधित हैं। तो निरंतरता का सिद्धांत क्या होता है, निरंतरता का सिद्धांत मैं आपको बता दूं, विकास सतत एवं निरंतर चलने वाली एक प्रक्रिया है। मतलब विकास जो होता है ना, ये सतत और निरंतर और अविराम, ये अविराम चलते हैं साथियों, कभी रुकती नहीं है। ये अविराम का मतलब होता है कभी रुक न रुकने वाला। तो विकास जो होता है ना, ये निरंतर चलता रहता है, मतलब कभी रुकता नहीं है, ये तो अविराम होता है, ठीक है ना। यहाँ तक क्लियर हुआ, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से।
तो अब मैं बता दूं आपको कि एकीकरण का सिद्धांत क्या कहता है। एकीकरण का सिद्धांत ये कहता है कि विकास जो है ये संपूर्ण प्रक्रिया एकीकृत होती है, मतलब विकास की संपूर्ण प्रक्रिया क्या होती है, एकीकृत होती है। ऐसा नहीं है कि आपका, आपका जो शरीर है उसमें से हाथ और पैर अलग जाकर कहीं विकास कर ले, मतलब इन दोनों का विकास साथ साथ में होता है। साथ साथ का मतलब होता है कि एकीकरण, ये मिलजुल कर क्या करते हैं, विकास करते हैं। अंतर संबंध का सिद्धांत क्या कहता है? अंतर संबंध का सिद्धांत भी यही कहता है कि विकास जो होता है ना एक दूसरे से संबंधित होता है, एक दूसरे से संबंधित होता है। इसका मतलब क्या हुआ कि जैसे कि किसी बालक का शारीरिक विकास बहुत अच्छा हो गया तो उसका मानसिक विकास अच्छा होगा, ऐसा कहा जाता है। और उसका मानसिक विकास अच्छा हो गया, उसका सामाजिक विकास, नैतिक विकास अच्छा होगा। अंतःक्रिया का सिद्धांत, अंतःक्रिया का सिद्धांत ये कहता है कि साहब क्रिया जो होती है ना, पहले सामान्य क्रिया होती है, फिर विशिष्ट क्रिया होती है। तो समझ में आ गई होगी ये चीज़। अगले प्रश्न की ओर चलता हूँ मैं। अगला प्रश्न आपके सामने पेश है। देखो अगला प्रश्न आपसे क्या कहना चाहता है, अगला प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है। ऐसे प्रश्न में हमारा दिमाग काम नहीं करता कि हम कौन से ऑप्शन को सही करें। स्क्रीनशॉट जरूर लेना इसका। एक छात्र के अधिगम पर उसकी आर्थिक स्थिति का किस प्रकार का प्रभाव पड़ता है? मतलब एक बालक है जिसकी आर्थिक स्थिति मान लो बहुत अमीर है या बहुत गरीब है तो उसका अधिगम पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इसमें ये बताना है आपको। तो ध्यान देना, इसमें पहला ऑप्शन क्या दे रहा है, देखो छात्र अमीर छात्र अधिक अधिगम करेगा। दूसरा ऑप्शन है इसमें किसी प्रकार का प्रभाव नहीं पड़ेगा, गरीब छात्र कम अधिगम करेगा, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर देखो, ये आप वो से ऑप्शन, दो ऑप्शन तो काट दोगे, लेकिन दो ऑप्शन ऐसे जो आप काट नहीं पाओगे, ठीक है ना। तो जल्दी से इसका बताइए मुझे आंसर। तो इसका जो आंसर होगा ना साथियों, ध्यान देना, ऑप्शन नंबर दूसरा जो है ना वो सही होगा, किसी प्रकार का प्रभाव नहीं पड़ेगा। बहुत से ऐसे ऐसे गरीब छात्र रहे हैं जिनका मैं नाम बता दूं आपको, ए पी जे अब्दुल कलाम है, श्रीनिवास रामानुजन है, ये बहुत गरीब थे लेकिन ये वैज्ञानिक तक, वैज्ञानिक पद पर पहुंच गए। साथियों ये बहुत बड़ी उपलब्धि है इनकी कि इतनी गरीबी में भी ये वैज्ञानिक पद पर पहुंच गए। तो मतलब कि गरीबी का अधिगम पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। अमीरी का, अमीरी जैसे अमीर कोई व्यक्ति है, ज़रूरी नहीं कि अमीर व्यक्ति जो है उसका अधिगम ज़्यादा हो, इसका भी तो ठीक है ना साथियों। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका, किसी प्रकार का प्रभाव नहीं पड़ता है। अगले प्रश्न की ओर चल रहा हूँ मैं। अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है। देखो अगला प्रश्न क्या कहना चाहता है, अगला प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है साथियों। ये क्या कहना चाहता है आपसे, ये प्रश्न ये कहना चाहता है कि अधिगम का ठोस सिद्धांत, अधिगम जो है अधिगम का ठोस सिद्धांत किस मनोवैज्ञानिक द्वारा दिया गया था? जल्दी से बता दीजिए मुझे। बहुत सिंपल प्रश्न लिया है मैंने आपके लिए, स्पेशल आप ही के लिए लिया है ये प्रश्न, ताकि सभी बच्चे इसका क्या करें, जवाब दे सके। तो जल्दी से इसका जवाब दे दीजिए मुझे। बहुत सिंपल प्रश्न है, देखो ज़्यादा कठिन भी नहीं है, जल्दी से इसका उत्तर दे दे दोगे आप। तो इसका जो करेक्ट आंसर जाता है, इसका करेक्ट आंसर जाता है ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर तीन को। अधिगम का ठोस सिद्धांत जो है ना, अधिगम का ठो, ठोस सिद्धांत थॉर्नडाइक ने दिया था। कि किन, किसने दिया था? थॉर्नडाइक ने। थॉर्नडाइक कौन है? तो ये थॉर्नडाइक जो है ना, ये ध्यान देना, विश्व के एकमात्र पशु, पशु मनोवैज्ञानिक है। कौन है ये? विश्व के एकमात्र पशु मनोवैज्ञानिक है। अब आपके मन में प्रश्न उठ रहा होगा कि साहब ये और क्या थे? तो थॉर्नडाइक जो है ना, शिक्षा मनोविज्ञान के जनक थे। ध्यान देना, बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ। थॉर्नडाइक कौन थे? शिक्षा मनोविज्ञान के जनक, विश्व के प्रथम पशु मनोवैज्ञानिक और ध्यान देना विश्व के प्रथम शिक्षा शास्त्री। इन्होंने अनेक जंतु पर प्रयोग किया था, जिसमें से बिल्ली पर मुख्य इन्होंने प्रयोग किया था। अब आपके मन में आ रहा होगा कि ये बी एफ स्किनर कौन है, तो ये बी एफ स्किनर जो है ना, इन्होंने क्रिया प्रसूत का सिद्धांत दिया था। कौन सा सिद्धांत दिया था? क्रिया प्रसूत का सिद्धांत दिया था। कब दिया था? तो ध्यान देना, इन्होंने क्रिया प्रसूत का सिद्धांत 1938 में तो चूहे पर दिया था और उन्नीस सौ तैंतालीस में कबूतर पर दिया था। अब ध्यान देना इसमें अगले प्रश्न की ओर चल रहा हूँ मैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना। अगला प्रश्न आपके सामने पेश हो चुका है। देखो अगला प्रश्न क्या कहना चाहता है आपसे। अगला प्रश्न आपसे ये कहना चाहता है चाहता है साथियों कि प्रश्न क्या है, देखो काम प्रवृत्ति पर सबसे अधिक बल किस मनोवैज्ञानिक ने दिया। साथियों कई बार तो प्रश्न यही आ जाता है कि निम्न में से कौन सा मनोवैज्ञानिक है, तो ये सब मनोवैज्ञानिक है, ध्यान देना। बी एफ स्किनर मनोवैज्ञानिक है, ये हेगर्टी मनोवैज्ञानिक है, ये सिगमंड फ्रायड मनोवैज्ञानिक है, थर्स्टन ये मनोवैज्ञानिक, प्रश्न कई बार इनमें से आ जाता है। तो काम प्रवृत्ति जो है ना, काम प्रवृत्ति जो है ना, इस पर सबसे ज़्यादा बल देने वाले हमारे कौन? ऑप्शन नंबर दूसरा सही जाएगा, हेगर्टी। क्या क्या उत्तर हो जाएगा इसका? काम प्रवृत्ति पर सबसे अधिक बल देने वाले हेगर्टी मनोवैज्ञानिक थे। तो इसका करेक्ट आंसर आपको पता चल ही गया होगा। सिगमंड फ्रायड ने क्या दिया था? इन्होंने मनोविश्लेषणवाद का सिद्धांत दिया था, इन्होंने क्रिया प्रसूत का सिद्धांत दिया था और इन्होंने अभिप्रेरणा के लिए कहा था कि ये सर्वोच्च राजमार्ग, अधिगम का सर्वोच्च राजमार्ग होती है। अगले प्रश्न की ओर चलता हूँ मैं। अगला प्रश्न क्या है देखो आपके सामने, अगला प्रश्न आपके सामने पेश हो चुका है। ये प्रश्न ये कहना चाहता है किस मनोवैज्ञानिक ने अपने प्रयोग कुत्ते पर किए थे? तो जल्दी से मुझे आंसर दे दीजिए इसका, किस मनोवैज्ञानिक ने किया था। ये बहुत सिंपल प्रश्न लिया है मैंने और बहुत सिंपल और उसी के साथ में बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो जल्दी से कमेंट। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ना, ध्यान देना, पावलोव थे वो। कुत्ते पर प्रयोग करने वाले कौन थे? पावलोव थे। साथियों ध्यान देना प्रश्न कैसे आता है, प्रश्न इसमें से कई बार आ चुका है। एक बार इसमें से प्रश्न आया था पावलोव का संबंध था, पावलोव का संबंध था किससे था पावलोव का? तो पावलोव का जो संबंध था ना, वो पावलोव का संबंध यूरोप से था। किससे था साथियों? यूरोप से। पावलोव यूरोप से थे, ठीक है ना। और मैं बता दूं आपको, पावलोव को जो है ना, एक बार प्रश्न ऐसे पूछा है कि पावलोव को मनो नोबेल पुरस्कार किस क्षेत्र में मिला था? तो इनको जो है ना चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला था। ध्यान देना, पावलोव को मनोविज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार नहीं मिला था, इनको किसके? चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला था। इन्होंने कुत्ते पर प्रयोग कब किया था, ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है। 1904 में इन्होंने क्या किया था? 1904 में इन्होंने कुत्ते पर प्रयोग किया था। कब किया था? 1904 में, ठीक है ना। यहाँ तक समझ में आई होगी ये चीज़। थॉर्नडाइक ने किस पर प्रयोग किया था? थॉर्नडाइक ने बिल्ली पर प्रयोग किया था। थॉर्नडाइक ने किस पर प्रयोग किया था? बिल्ली पर। कब किया था? तो 1913 में किया था। ये प्रश्न डायरेक्ट फर्स्ट ग्रेड में पूछ लिया गया चाहती हूँ कि थॉर्नडाइक ने बिल्ली पर प्रयोग कब किया था, तो ये किया था 1913 में किया था। ये सन आपको ध्यान देना, करेक्ट बता रहा हूँ मैं, किताबों में किसी किताब में नहीं मिलेंगे सन, आप देख लेना किताबों को खोल खोल कर, जितनी भी आपके पास मनोविज्ञान की किताबें हैं उनको खोल खोल के देख लेना, ये सन करेक्ट कभी नहीं मिलेंगे आपको। ये मैंने है ना बोर्ड के पेपरों से लिए हुए सन है, जिसने हमारे बोर्ड है अजमेर बोर्ड ने जो सही माना है ना, वही सन मैंने यहाँ पे लिए हैं।
और ये कोलर ने किस पर प्रयोग किया तो इन्होंने वन मानव चिंपैंजी नामक चिंपांजी नामक उस पर प्रयोग किया था, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर चलता हूँ मैं। और बागले ने क्या दिया था? मूल्यों के अभिज्ञान का सिद्धांत दिया था इसने। अगले प्रश्न की ओर चलूँ मैं। अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है, देखो प्रश्न पेश है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है साथियों। प्रश्न आ चुका है आपके सामने, देखो क्या कहना चाहता है प्रश्न। प्रश्न ये कहना चाहता है किस मनोवैज्ञानिक का सिद्धांत, किस मनोवैज्ञानिक का सिद्धांत सुव्यवस्थित व्यवहार का सिद्धांत के नाम से जाना जाता है? मतलब ऐसा कौन सा मनोवैज्ञानिक है जिसका सिद्धांत जो है ना सुव्यवस्थित व्यवहार का सिद्धांत के नाम से जाना जाता है? करेक्ट आंसर बताइए इसका, मुझे क्या आंसर आ जाएगा। तो इसका जो आंसर आएगा साथियों ध्यान देना, इसका आंसर करेक्ट आंसर क्या होगा आप मुझे जल्दी से बता दीजिए। तो इसका जो करेक्ट आंसर जाता है ऑप्शन नंबर दूसरे को, सी एल हल जो है ना, C L Hull, Leonard Clark Hull, इन्होंने क्या किया था? सु, सुव्यवस्थित व्यवहार का सिद्धांत दिया था, ठीक है ना साथियों। तो इसका तो आपको पता चल गया होगा। अभी मैंने बता दिया थॉर्नडाइक ने कितने अधिगम के नियम दिए थे। थॉर्नडाइक ने क्या दिया था? तो थॉर्नडाइक ने अधिगम के नियम दिए थे। कितने दिए थे? आठ नियम दिए थे, जिनमें से गौण नियम कितने थे? तो गौण नियम थे पाँच और मुख्य नियम कितने थे? तीन। यहाँ तक समझ में आई होगी बात। ये कोलर ने क्या किया था? तो कोलर ने ध्यान देना एक सुल्तान नामक वन मानुष पर अलग अलग परिस्थिति में इन्होंने प्रयोग किया था, ठीक है ना। और अब आपके मन में प्रश्न आ रहा होगा कि साहब सी एल एल ने क्या किया था? सी एल एल ने जो है ना पुनर्बलन का सिद्धांत दिया था। क्या दिया था? पुनर्बलन का सिद्धांत। इसी पुनर्बलन के सिद्धांत को सुव्यवस्थित व्यवहार का सिद्धांत भी कहते हैं। अगले प्रश्न की ओर चल रहा हूँ मैं। देखो अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है, इसका मैंने उत्तर बता दिया। यदि आपने मेरी वाणी को भी आप सही सुन रहे होंगे ना, जो मैं शब्द बोल रहा हूँ इनको भी आप सही करेक्ट सुन रहे होंगे मन लगाकर, तो निश्चित तौर पर आपका ये प्रश्न सही हो जाएगा। तो चलिए इसका करेक्ट उत्तर दीजिए मुझे। मूल्यों के अभिज्ञान का सिद्धांत के प्रवर्धक कौन है? प्रवर्धक का मतलब होता है साथियों जनक, जनक का मतलब होता है प्रतिपादक, प्रतिपादक का मतलब होता है उसके जन्मदाता, फादर, पिता, ठीक है ना। तो ये सब शब्द इसी से संबंधित हैं। तो बताइए इसका करेक्ट, ये प्रश्न मैंने अभी ऊपर बोल के बताया था इसका उत्तर। तो इसका करेक्ट आंसर होगा साथियों ध्यान देना बागले ने। बागले ने क्या किया था? बागले ने जो है ना मूल्यों के, बागले ने क्या दिया था साथियों ध्यान देना बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। बागले जो है, बागले ने क्या किया था? तो बागले ने हमारे मूल्यों के अभिज्ञान का सिद्धांत दिया था। मूल्यों के अभिज्ञान का सिद्धांत उन्होंने कैसे दिया था? अब आपके मन में ये प्रश्न आ रहा होगा, तो मैं इसके बारे में भी आपको बता दूं कि इन्होंने क्या कहा था कि देखो मूल्य जो होता है ना गुण से मिलते हैं हमें। मूल्य किससे मिलते हैं? गुण से मिलते हैं। गुण का मतलब क्या होता है यहाँ पे? आदर्श से। जैसे कि मैं आपको मनोविज्ञान के बहुत अच्छे प्रश्न सोल्व करवा रहा हूँ, तभी आप मेरे टेस्ट सीरीज को देख रहे हैं, तो ये मेरा क्या हो गया? गुण हो गया, ठीक है। थॉर्नडाइक ने अधिगम के नियम दिए थे। कोलर ने जो ध्यान देना किस पर, मानव सुल्तान है, वन मानव सुल्तान पर प्रयोग किया था। और कोफका जो है ना, कोफका ने क्या किया था? इन्होंने एक सिद्धांत दिया था अधिगम का, ठीक है ना। तो अगले प्रश्न की ओर मैं चलता हूँ। अगला प्रश्न क्या है आपके सामने? अगला प्रश्न आ चुका है, देखो क्या कहना चाहता है अगला प्रश्न आपके सामने। कौन से आयु समूह के लिए एरिक्सन, एरिक्सन ने विकास की आठ अवस्थाएं बताई, मतलब कि कौन सी आयु के लिए? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए मुझे।
तो इसका जो करेक्ट आंसर जाता है, हमारा करेक्ट आंसर जाता है ऑप्शन नंबर तीन को। जन्म से मृत्यु तक के लिए इन्होंने आठ अवस्था बताई। क्या बताई इन्होंने? आठ अवस्था। एरिक्सन ने एरिक्सन ने क्या दिया था साथियों, ध्यान देना, एरिक्सन ने जो है ना हमारे मनोसामाजिक विकास का सिद्धांत दिया था। अगले प्रश्न की ओर चलता हूँ मैं। अगला प्रश्न क्या कहना चाहता है आपसे, देखो अगला प्रश्न ये कहना चाहता है आपसे कि सक्रिय स्मृति की विशेषता होती है, मतलब एक एक्टिव मेमोरी, एक्टिव मेमोरी की क्या विशेषता होती है, एक्टिव मेमोरी की आपको विशेषता बतानी है, तो जल्दी से बता दीजिए मुझे। तो उसका ऑप्शन नंबर तीन जो है ना ये करेक्ट आंसर होगा। प्रयास करने पर पुनः याद आ जाता है। प्रयास करने पर क्या होता है, प्रयास करने पर पुनः याद आ जाता है, यही क्या होती है एक्टिव मेमोरी, सक्रिय स्मृति की विशेषता होती है। अगले प्रश्न की ओर चलता हूँ मैं। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है साथियों, ये आप ही के लिए लिया है मैंने प्रश्न। पहले तो आप जरूर इसका स्क्रीनशॉट लोगे। देखो प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसे प्रश्न अक्सर पूछे जा रहे हैं आजकल के एग्जामों में। तो प्रश्न क्या कहना चाहता है पहले तो इसको देख लेते हैं। प्रश्न का स्क्रीनशॉट लेना ना भूले। एस आर, एस आर का मतलब होता है स्टिमुलस रिस्पॉन्स थ्योरी की शिक्षा में निम्नलिखित में से उपयोगिता है सिवाय। ध्यान रखना, यहाँ तक पढ़ के उत्तर दोगे तो गलत हो जाएगा, यहाँ तक पूरा पढ़ना। सिवाय का मतलब होता है केवल, ये नहीं है, चार में से एक नहीं है, बाकी सब है। तो पहली क्या है देखो, इसमें अभ्यास द्वारा विद्यार्थियों को किसी भी कार्य में कुशल बनाया जा सकता है। ठीक है साहब। इसके द्वारा गलतियों एवं भूलों का निराकरण किया जाता है। इसके द्वारा मनोवृत्तियों का विकास किया जाता है। गणित व विज्ञान विषयों के लिए अत्यंत उपयोगी है, अत्यंत क्या है, उपयोगी है। तो अब साथियों ध्यान देना, इसका क्या करेक्ट आंसर होगा मुझे जल्दी से बता दीजिए। स्टिमुलस रिस्पॉन्स थ्योरी है, स्टिमुलस रिस्पॉन्स थ्योरी किसने दी थी अभी मैं आपको बताऊंगा, पहले आप मेरे को ये बता दीजिए। तो ध्यान देना साथियों, इसी को स्टिमुलस रिस्पॉन्स थ्योरी है ना, इसी का दूसरा नाम है क्या, अधिगम के साहचर्य के सिद्धांत। एस आर थ्योरी को हम क्या बोलते हैं, अधिगम के साहचर्य के सिद्धांत। मतलब अधिगम के दो प्रकार के सिद्धांत है। देखो एक तो क्या अधिगम के साहचर्य के सिद्धांत, एक है अधिगम के ज्ञानात्मक क्षेत्र के सिद्धांत। तो अधिगम के साहचर्य के सिद्धांत से संबंधित है, उनमें ध्यान देना चाहता हूँ ये, ये जो है ना उसमें मनोवृत्ति मतलब देखने का नजरिया का विकास नहीं किया गया, बाकी तो उसमें सब किया गया, लेकिन देखने का नजरिया जो है ना, देखने का नजरिया कि हम दूसरे को कैसे देखें, इसका नहीं किया गया, बाकी इसमें सारे ऑप्शन सही है। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर चलता हूँ मैं। अगला प्रश्न आपके सामने पेश हो चुका है। देखो बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, क्या कहना चाहता है प्रश्न आपसे, प्रश्न आपसे ये कहना चाहता है, आपको ये बताना है, प्रश्न आपके सामने पेश हो चुका है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इसकी व्याख्या साथियों ध्यान देना, व्याख्या बहुत इंपॉर्टेंट है। इसकी व्याख्या इतनी इंपॉर्टेंट है कि अभी आपके एग्जाम में पूछ ली जाएगी आपसे, बहुत इंपॉर्टेंट है साथियों। कई बार अभी देखना, आप फर्स्ट क्लास का पेपर उठा के देखना, उसमें तक का इसका इसका जिक्र किया गया है। देखो क्या कह रहा है ये, जीवन का लक्ष्य जो है ना किस प्रकार का प्रेरक है, मतलब एक जीवन का लक्ष्य किस प्रकार का प्रेरक है, तो जल्दी से मुझे बताइए इसका, फिर मैं व्याख्या देखना, इसकी व्याख्या बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा ना, जीवन का जो लक्ष्य होता है ना, ये जीवन का लक्ष्य, खुद आप सोचो अभी आपका जीवन का लक्ष्य क्या है, अपने जीवन का लक्ष्य क्या है, हमें रीट फाइट करनी है कैसे भी करके, और रीट में आपका सिलेक्शन करवाना है कैसे भी करके। तो ये क्या है, देखो एक आप अर्जित करोगे ना इसको, अर्जित का मतलब होता है प्राप्त करना, तो प्राप्त प्रेरक है, अर्जित प्रेरक है। ऐसा तो ये नहीं प्राथमिक आप तो आपके पीढ़ी दर पीढ़ी चलते आ रहा, आपके पापा भी रीट में फाइट थे, आप भी रीट में सिलेक्टेड हो, ऐसा तो ये नहीं। देखो जन्म जाते ही नहीं। तो ध्यान देना साथियों से करेक्ट आंसर होगा अर्जित प्रेरक। अर्जित प्रेरक ये बात किसने बताई थी, देखो एक मनोवैज्ञानिक है जिनका नाम है अब्राहम मेस्लो। मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, देखो अब्राहम मेस्लो, ध्यान देना बहुत इंपॉर्टेंट नाम है ये अब्राहम मेस्लो। अब्राहम मेस्लो की बात कर रहा हूँ मैं। अब्राहम मेस्लो जो है ना, इन्होंने ध्यान देना दो प्रकार के क्या बताए थे, इन्होंने दो प्रकार के प्रेरक बताए थे। दो प्रकार के प्रेरक, पहले तो बताए थे इन्होंने जन्मजात प्रेरक और दूसरा इन्होंने बताया था अर्जित प्रेरक। पहला तो बताया था जन्मजात प्रेरक, दूसरा बताया था अर्जित अर्जित प्रेरक। जन्मजात प्रेरक में इन्होंने क्या क्या बताया था, जन्मजात प्रेरक में इन्होंने बताया था भूख है, प्यास है, नींद है, ये सब ध्यान देना क्या है, ये ये हमारे अर्जित, ये जन्मजात प्रेरक। अब्राहम मेस्लो ने अर्जित प्रेरक में बताया था, देखो अर्जित प्रेरक होता है पद है, प्रतिष्ठा है, मान है, सम्मान है, नौकरी है, ये सब किस में चली जाएगी, हमारा जीवन का लक्ष्य है, हमारे जीवन का उद्देश्य है, ये सब किस में जाएंगे, अर्जित प्रेरक में जाएंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है अब्राहम मेस्लो। अब्राहम मेस्लो को ध्यान रखना। अभी अब प्रेरक के बारे में जो अब्राहम मेस्लो ने बात बताई थी ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कभी कभी तो ऐसे प्रश्न पूछ लिया जाता है इससे कि अर्जित और जन्मजात प्रेरक के बारे में किस मनोवैज्ञानिक ने बताया था, तो अब्राहम मेस्लो ने बताया था। अब्राहम मेस्लो से इसका स्क्रीन शॉट लो, मैं इसी से बताता हूँ आपको एक प्रश्न और। तो एक बार प्रश्न ये आ गया साथियों कि मनोरंजन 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 जो है ना, मनोरंजन किस प्रकार का प्रेरक है, तो मनोरंजन ध्यान देना साथियों स्वाभाविक प्रेरक हैं। अगले प्रश्न की ओर चलता हूँ। आज का लास्ट प्रश्न आपके सामने पेश है साथियों, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसका उत्तर दो, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है और स्क्रीनशॉट भी लेना है इसका, ठीक है ना। तो खंड विधि कि, किन के लिए उपयोगी है, मतलब खंड विधि है एक विधि है शिक्षण की, वो किन के लिए उपयोगी है, मतलब खंड विधि जो है ना किन के लिए उपयोगी है। देखो तो पहला ऑप्शन तो है हमारे कम बुद्धि वाले बालकों के लिए, उम्र में छोटे बालकों के लिए, साधारण बालकों के लिए, उपरोक्त सभी। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर होगा उपरोक्त सभी। ये जो है ना ध्यान देना, खंड विधि जो है ना, खंड विधि होती है मंद बुद्धि बालकों के लिए भी उपयोगी होती है। इसमें खंड खंड करके बताना होता है, जैसे कि आपको क्या सिखाना है, मान लो आपको एक छोटा सा शब्द ही सिखाना है कोई भी, जैसे आपको सिखाना है ये, ये राम सिखाना है, राम शब्द किसी को सिखाना है, तो आप बहुत से उसको बोलोगे पहले तो कि पहले र बोलोगे, फिर उसमें आ की मात्रा जुड़ाओगे, फिर उसको राम, पहले आपको रम सिखाओगे, उसको रम, ऐसे ऐसे कर खंड खंड करके सिखाओगे इसको, ठीक है ना। तो ये इस विधि में होता है। तो ये कि सभी प्रकार के बालों के लिए, मंद बुद्धि, सामान्य उम्र में छोटे बाल, सब बालकों के लिए उपयोगी होती हैं, ठीक है ना। जैसे आपको ऐ सिखाना है उसको तो ऐसे अनार का ये जो सिखा रहे हो ना आप खंड विधि में सिखा रहे हो, ठीक है। तो साथियों अब आज का ये बारह प्रश्न थे। यदि आपको वास्तव में प्रश्न अच्छे लगे हो और आपको लगता है कि हाँ वास्तव में अच्छे लगे और आपका मन करता है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करोगे, और आपकी इच्छा हो तो आप क्या करोगे, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करोगे। आपको अगर कुछ नया लग रहा है इसमें, आपको कुछ नया लग रहा है तो जो भी रीट की तैयारी कर रहे हैं उन सब फ्रेंड्स के पास इस चैनल की लिंक भेज देना। आपकी Dhakar_science_classes है, रीट के बहुत ही अच्छे प्रश्न, अद्भुत प्रश्न लेकर आता है आपके सामने। तो आपके जितने भी मित्र रीट लेवल फर्स्ट और सेकंड की तैयारी कर रहे हैं उनके सबके काम में आ जाएगी, और ctet की तैयारी कर रहे हैं वो भी इसको देख सकते हैं। तो आप निश्चित तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करोगे साथियों और इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करोगे। वंदे मातरम, जय सिया राम। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, ठीक है दोस्तों।